दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल, इसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Himachal Pradesh staff selection commission की। दोस्तों, Himachal Pradesh staff selection commission के द्वारा एक प्रेस नोट जारी किया गया है और जिसमें HP Shastri कमीशन का रिजल्ट जो वो घोषित कर दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं। और दोस्तों, इस चैनल पे आपको टाइम टू टाइम हर अपडेट जो वो प्रोवाइड करवाया जाता है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और दोस्तों, इन वीडियोस को उन लोगों तक जरूर पहुंचाएं जिनको एजुकेशन की जरूरत है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे जो रिजल्ट घोषित किया गया written objective type screening test का। दोस्तों, यहाँ पे 603 पोस्टें थी और यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट किस किस कैटेगरी में कितनी कितनी पोस्टें निकली हुई थी। दोस्तों, यहाँ पे जो शास्त्री का पेपर था ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे था, इसमें जो पोस्ट कोड है वो 813 है। दोस्तों, 20 दिसंबर 2020 को ये पेपर जो हुआ था। दोस्तों, यहाँ पे जो कैंडिडेट अपेयर हुए थे 4817 कैंडिडेट अपेयर हुए थे, जिसमें 509 कैंडिडेट जो थे वो एब्सेंट पाए गए थे और 4817 कैंडिडेट में 1816 कैंडिडेट जो है वो सिलेक्ट किए गए हैं, शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। दोस्तों, अब ये जो कैंडिडेट सिलेक्ट किए गए हैं इनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग अपने रोल नंबर चेक कर सकते हैं। मैं धीरे धीरे से स्क्रॉल करूंगा, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, तो जिन बच्चों का ये कमीशन जो है वो पास हो चुका है उनको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। और जिन बच्चों का क्लियर नहीं हुआ है तो घबराने की जरूरत नहीं है, वहाँ अभी आपको नेक्स्ट चांस मिल सकता है, आपने अपनी तैयारी को रोकना नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे 816 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है और यहाँ पे अभी टाइमिंग भी बता दी गई है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों ने 15 मार्क्स की जो इवैल्यूएशन होगी ये 1/6/2021 से लेके 22/6/2021 के बीच में आपने वहां पे प्रेजेंट होना है। हमीरपुर के ऑफिस में नौ बज के तीस मिनट पे आप लोगों को वहां पे पहुंचना पड़ेगा और आप लोगों ने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को रेडी कर लेने हैं। दोस्तों, फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न चल रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, दिल से।